What's up guys, I hope you are doing well. ये Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। बड़ी ही प्यारी बात बोली गई है। ये जो एक मैसेज था या फिर कमेंट आप लोग इसको बोल सकते हैं, आप में से एक फैमिली मेंबर के द्वारा वीडियो के नीचे किया गया था, तो मैंने इसको ट्विटर पर पोस्ट किया। तो एक बच्चे के द्वारा बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा रिप्लाई किया गया। इसमें लिखा हुआ है कि हमेशा खास बनो, अगर आम बने तो दुनिया अचार बना देगी, यानी कि दुनिया आप लोगों को दिक्कत में डाल देगी अगर आप लोगों ने अपने आप को एक सही पोजीशन पर ले जाकर नहीं रखा तो। एक बच्चे ने रिप्लाई किया कि सर आम नहीं बनाएगी, चूस जाएगी। चूसने का मतलब एक तरीके से यानी कि आप लोगों की जिंदगी जो है वो एक तरीके से खत्म कर डालेगी। तो ये चीज रियलिटी में है, अगर आप लोग अपनी लाइफ के एक सही पोजीशन पर नहीं पहुंचा पाए तो ना तो इस सोसाइटी में आप लोगों की कोई इज्जत होगी, ना ही आप लोगों को कोई मानेगा कुछ, और ना एक तरीके से आप लोगों के टाइम को भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं देगा। तो इसलिए हमेशा आप लोग अपने टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज करो। अगर सही तरीके से यूटिलाइज नहीं करोगे तो किसी और के काम में आप लोग उस तरीके से अपना टाइम बर्बाद करते हुए नजर आओगे कि आप लोगों ने कभी सोचा भी नहीं होगा। वो नहीं कहते कि तो अपने सपने पूरे कर लो, नहीं तो किसी और के सपने पूरे करने में आप लोग उसके लिए काम करते हुए नजर आओगे। तो इसलिए कोशिश करो कि जिंदगी में जो आप लोगों ने सोचा है उसके लिए अपना 110% देने की कोशिश करो, और बाकी तो यार सब रिजल्ट को बाद में छोड़ दो, वो अच्छा ही आएगा अगर आप लोगों ने 110% उस रिजल्ट के अंदर अपना दिया है तो। काफी इंपॉर्टेंट और प्यारी News आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, एक एक कर कर यहां पर नजर डालेंगे। आज कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है तो इसलिए News के साथ में स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों के सामने है आज का क्विज, तो क्विज को अच्छे से अटेम्प्ट कीजिए, इसके बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। आइए देख लेते हैं। तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, एक एक क्वेश्चन पढ़िए अच्छे से, इनका आंसर दीजिए, और वीडियो के अंदर फिर आप लोग इनका आंसर पाएंगे। तो देखते हैं कितने क्वेश्चन आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कर पाते हैं। सबसे पहले बात की जा रही है एक्सपर्ट की, कहां से? VNIT से, VNIT। तो इसके एक्सपर्ट जो है उनके द्वारा डिजाइन किया जा रहा है। जो बीमा होता है, बैम्बू होता है या फिर कोयर, जैसे कि इसलिए नारियल का जो पानी आप लोग पीते हैं, अगर वो गोला आप लोग खाना होता है नारियल का जो अंदर गोला, तो बाहर से छिलका उतरता है, ठीक है, तो उस छिलके की बात की जा रही है। जैसे बांस हो गया, इन सबको यूज करके, जैसे कि आप लोग ने देखा सड़कों पर अगर आप लोग जाते हैं तो सड़कों पर साइड साइड में कुछ स्टील की या फिर लोहे की कुछ चीजें लगी होती है कई जगह, जिससे कि एक्सीडेंट वगैरह हो तो खाई वगैरह में नहीं गिर जाए, खासकर ऊंचे इलाकों की बात की जाती है। तो वहां पर स्टील वगैरह वो सारी चीजें छोड़ के अब यहां पर बांस या फिर जो कोयर है उसकी चीजों को यूज किया जाएगा। तो ये किसके द्वारा स्टडी की गई है? एक्सपर्ट के द्वारा। ये इंस्टीट्यूट कहां पर लोकेटेड है, ये क्वेश्चन आप लोगों को बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसानों को भी बहुत ज्यादा फायदा होगा अगर इनको यहां पर यूज किया जाएगा। उसके बारे में आर्टिकल के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। बात की जा रही है यहां पर अभी हमारी कंट्री में यह कोशिश की जा रही है कि जो ब्लैक जो ब्लैक स्पॉट्स हैं उनको फाइंड किया जाए। ब्लैक स्पॉट मतलब जहां पर कई सारे एक्सीडेंट होते हैं तो उनको चेक किया जाए। तो इसके लिए 14,000 करोड़ रुपए दिए गए हैं। सोचिए वो एरिया जहां पर कई सारे लोगों की जान जाती है एक्सीडेंट होने की वजह से, उस एरिया को खत्म करने के लिए हमारी कंट्री में 14,000 करोड़ रुपए दिए गए हैं। तो कितनी बड़ी रकम दी गई है। तो उसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है कि यहां पर जो पैसा दिया गया है इस पैसे में काफी बड़ा जो रोल है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा दो बैंक का। ये दो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इनका नाम आप लोगों को बताना है कौन सी यहां पर हेल्प कर रही है इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने के लिए। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है मंदारिन डक्स के बारे में। तो ये बत्तख हैं जिसके बारे में हम लोग अभी देखेंगे, बहुत प्यारी बत्तख है ये, फिर इनको सबसे सुंदर चिड़िया का खिताब भी मिला हुआ है। ये आप लोगों को मगुरई मातापुंग भील, ये कहां पर लोकेटेड है, जहां पर कईयों वर्षों के बाद इनको देखा गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को बताना है। कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया जूट, जो यहां पर certified jute seed distribution plant, जिसका नाम यहां पर, जिसको यहां पर बेसिकली जो लॉन्च किया गया ये जूट आई केयर के नाम से लॉन्च किया गया है। तो आई केयर की फुल फॉर्म भी आप लोगों को बतानी है, यानी क्वेश्चन ये है कि आई केयर की फुल फॉर्म क्या है और ये कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है, ये आप लोगों को बताना है। रैट, जिसको आप लोग नॉर्मली चूहा बोलते हैं, तो उस रैट के बारे में नहीं, यहाँ पर एक रैट है, इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है। ये एक तरीके का ऐसा सिस्टम है, अगर किसी कंप्यूटर में आ जाए तो वहां से इंफॉर्मेशन को निकाल सकता है और उस कंप्यूटर के अंदर इंफॉर्मेशन डाल भी सकता है। तो एक तरीका मैलवेयर है, यानी कि एक तरीका वायरस आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है, जानेंगे डिटेल में जब आर्टिकल डिस्कस करेंगे। वेम्बनाद लेक का नाम आप लोगों ने सुना होगा, वेम्बनाद कयाल के नाम से भी जानते हैं और वेम्बनाद कोल के नाम से भी इसको जानते हैं। ये सेकंड लार्जेस्ट रामसर साइट है इंडिया के अंदर। पहली सबसे बड़ी रामसर साइट कौन सी है ये आप लोगों को बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जानेंगे इसके बारे में कहां पर यह लेक लोकेटेड है और भी कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें आप लोगों को जानने को मिलेगी। National goal of malaria elimination, यानी कि हमारी कंट्री में जो मच्छर जनित बीमारी है उसको खत्म करने का टारगेट क्या है, किस ईयर तक इसको खत्म करने की बात बोली गई है, ये आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट बात की जा रही है संकल्प के बारे में। संकल्प की फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है। ये जो बेसिकली हमारी कंट्री में लोन दिया गया संकल्प को पूरा करने के लिए किस बैंक के द्वारा, जिसके चलते जो डिस्ट्रिक्ट स्किल एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट स्किल जो कमेटी है वो बनाई जा रही है स्किल डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये काफी इंपॉर्टेंट और काफी प्यारी न्यूज है जिनका आंसर आप लोगों को पूरा डिस्कशन के ड्यूरेशन में मिलेगा। तो अच्छे से इनको देखिए और फिर आके एक आर्टिकल पढ़ेंगे तो आप लोग चीजों को समझ पाएंगे। तो आइए नेशनल न्यूज के साथ में आगे बढ़ते हैं। काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये न्यूज है, जो न्यूज बात की जा रही है यहाँ पर एक इंस्टीट्यूट के बारे में। ये इंस्टीट्यूट कहां पर है ये भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बात की जा रही है विश्वरिया जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, ये एक इंस्टीट्यूट है हमारी कंट्री में नागपुर के अंदर। तो इसके द्वारा यहां पर अभी ये बताया गया है, डिजाइन किया गया है जो एक तरीके से क्रैश बैरियर होते हैं। क्रैश बैरियर क्या होता है, मान लीजिए कहीं एक्सीडेंट हुआ कोई गाड़ी तो इस तरीके से जो लग कर जाती है, तो ये क्रैश बैरियर आप लोगों को देखने को मिलते हैं। इसी के साथ में जैसे यहां पर देखिए गाड़ी आई टकरा गई यहां से, तो इसको कई बार खाड़ी में जाने से गाड़ी को रोका जाता है। तो ये नॉर्मली स्टील वगैरह और इन सब चीजों के बने होते हैं, तो अभी उसी को चेंज करने की बात की जा रही है। क्या बोला जा रहा है यहां पर? ये बोला जा रहा है कि जो क्रैश बैरियर है यहां पर ये क्रैश बैरियर बनाए जाएंगे बैम्बो, बांस के, और जो क्वीर बोला गया बेसिकली, जैसे यहां पर आप लोग देख रहे हैं ना, ये इस तरीके का जो आप लोग नारियल पानी खाते हैं तो उसके ऊपर से जो छिलका उतारा जाता है, इसको यूज कर कर बनाया जाएगा। बेसिकली ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि सड़क बनाने के लिए जो भी पैसा दिया जाता है उसमें मान लीजिए 1000 करोड़ पैसे रुपए दिए गए, तो यानी कि या फिर 100 करोड़ रुपए आप लोग लगा दीजिए कि 100 करोड़ रुपए दिए, तो उसमें से 5 करोड़ रुपए जो हैं, एक समझाने के लिए बोल रहा हूं, 5 करोड़ रुपए जो है 100 करोड़ रुपए में से वो ओनली रोड के आसपास में ये ऐसी जो ये चीजें क्रिएट करने में चला जाता है। अगर ये चीजें हम लोग बांस से या फिर इन चीजों से क्रिएट करेंगे तो रोड बनाने का खर्चा कम आएगा, पहली बात, और दूसरा ये चीजें हम लोग किसानों से खरीद कर लेकर आएंगे तो किसानों की इनकमों को भी बढ़ाने में यहां पर फायदा करेगा। तो ये लो कॉस्ट ऑल्टरनेटिव ढूंढा गया है जो स्टील बैरियर बनाए जाते हैं उसका, और इसकी वजह से मान लीजिए गाड़ी जो है वो स्टील के उसमें टकराई, तो स्टील के उसमें जैसे ही गाड़ी टकराएगी तो गाड़ी को भी नुकसान होगा और इंसान को भी चोट लगने के चांसेस काफी ज्यादा है, क्योंकि जितना हाई तरीके से स्टील में टकराएगी उतना ही ज्यादा वो उस पर इंपैक्ट डालेगा। अगर इसमें टकराएगा तो इंपैक्ट जो है वो काफी कम रहेगा और डेथ होने के चांसेस भी काफी कम है अगर इस तरीके के बैरियर को यूज किया जाता है हाईवेज वगैरह पर, जहां पर भी कुछ ऐसी मिस हैपनिंग अगर होती है तो, ठीक है, तो लोगों की जान भी बचाई जा सकती है। तो ये तो वही बात हो गई यार, आम के आम और गुठलियों के दाम। तो इस तरीके से रास्ते के आसपास में यहां पर इनको इस तरीके से फिक्स किया जाएगा ताकि यहां पर इनकी मजबूती तो पूरी बनी ही रहे, साथ ही साथ में यहां पर ये लोगों की जान भी ना जाए। तो ये एक अच्छा ऑल्टरनेटिव यहां पर जो VNIT के द्वारा यहां पर ये सजेस्ट किया गया, जो कि मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है। आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में जरूर बताना। यह माना जा रहा है कि जो कन्वेंशनल जो क्रैश बैरियर होते हैं उसमें अगर खर्चे की आप लोग बात करिएगा तो 1 मीटर का जो खर्चा उसका आता है वो लगभग 2000 रुपए आता है, यानी कि 2000 रुपए पर मीटर का खर्चा उसकी वजह से आता है, और इसकी वजह से जो कॉस्ट होगी वो लगभग 1/3 हो जाएगी। तो इससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां पर लगभग 700 650 के करीब यहां पर फिर काम चल जाएगा पट्टी 1 मीटर के उसमें जो यहां पर खर्चा आज के में इतना ज्यादा आ रहा है। और फायदा दो वही हो गई फिर कि आम के आम और गुठलियों के दाम, किसानों को भी फायदा और इसी के साथ में लोगों की जान नहीं जाएगी, और नेचर के पॉइंट ऑफ से देखा जाए तो नेचुरल फ्रेंडली भी है ये, ठीक है। आगे अगर बात करें हमारी कंट्री में, आप लोगों को पता ही है, कई बार डिस्कस कर चुका हूं, हर साल 1.5 लाख लोगों की जान चली जाती है, लगभग 5 लाख के करीब अप्रोक्सीमेट रोड एक्सीडेंट होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके हाथ टूट जाते हैं, लंगड़े हो जाते हैं, एक तरह से हाथ टूट गया, टूंडे हो गए। तो इस तरह की कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसके चलते वो आगे चलकर जो काम कर पाते थे वो भी नहीं कर पाते हैं। इसका मतलब यह कि कई सारे लोग जो है वो विकलांग हो जाते हैं इन सब एक्टिविटीज की वजह से, जिसकी वजह से पूरी लाइफ जो है फिर दिक्कत में चलने लगती है, ठीक है। तो इसी के चलते यहां पर अगर आज के डेट में हम लोग बात करें तो 14,000 करोड़ रुपए जो है यहां पर ये इसके पर्टिकुलर पर्पज के लिए दिए जाते हैं। किसके द्वारा? ये एशियन डेवलपमेंट बैंक और वर्ल्ड बैंक के द्वारा, कि ताकि यहां पर जो यहां पर हमारी कंट्री में जो ब्लैक स्पॉट है, जहां पर बहुत ज्यादा एक्सीडेंट होते हैं, उनको खत्म किया जा सके।
नेक्स्ट अगर बात करें, ये जो यहां पर अगर इसको यूज करते हैं तो बोला जा रहा है 1/3 प्राइस यहां पर रह जाएगा। तो अगर यहां पर इसको यूज किया जाता है, यानी कि आप लोग बोल सकते हैं अगर पहले 9 रुपए लगते थे बनाने में तो आप यहां पर 3 रुपए लगेंगे उसको बनाने में, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि तिहाई पैसा लगेगा अब यहां पर। तो यहां पर जो बीमा है या फिर जो बीमा बैम्बो है यहां पर इसको जो यूज किया जाएगा तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, काफी फायदेमंद रहेगा। खासकर कहां पर होती है खेती, नॉर्थ ईस्ट वाला जो हमारा एरिया है उसमें ये खेती होती है, यानी कि हमारी कंट्री में जो नॉर्थ ईस्ट वाला राज्य है यहां पर यह खेती की जाती है। तो नॉर्थ ईस्ट में जो किसान है उनको बहुत ज्यादा फायदा होता हुआ इससे नजर आएगा। खासकर अगर बात करें जैसे कि अरुणाचल प्रदेश हो गया, आसाम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड या फिर सिक्किम, तो इन सारे राज्यों में काफी ज्यादा जो किसान है उनको फायदा होता हुआ इससे नजर आएगा, क्योंकि ये बैम्बो की खेती काफी लार्ज स्केल पर यहां पर की जाती है। तो लोकल प्रोडक्ट जो है वो मेनली इसके साथ में अगर बात करें तो कर्नाटका वगैरह में भी आप लोग को देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर हस्क की बात करें, क्वेर की बात करें, जो कोकोनट से जो छिलका उतारा जाता है उसकी बात करें तो तमिलनाडु और मलयालम जो वर्ड है उससे क्वेर का मतलब होता है रोप, ठीक है। तो यहां पर कोड जो बेसिकली वर्ड यूज किया जाए ना तो उससे the queer जो कम ये बोलता है कि ये बेसिकली ख्यार, ठीक है। ये तमिलनाडु मेघालय में जो वर्ड है यहां पर इसको कोड या फिर रोप के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इस पर्टिकुलर रीजन में जहां पर नारियल की खेती काफी ज्यादा होती है यानी कि साउथ इंडिया में, तो उनके किसानों को भी काफी ज्यादा फायदा यहां पर होता हुआ इससे नजर आएगा। तो ये मेरे हिसाब से तो काफी अच्छा है, बाकी आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में बताइएगा। किसानों के बारे में कुछ लिखने के लिए आता है तो वहां पर भी इसका आप लोग शब्द यूज कर सकते हैं, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में बात करें तो फिलीपीन में इसका हेडक्वार्टर है, 1966 में इसको बनाया गया था। ये काफी इंपॉर्टेंट एक बैंक है जो कि एशिया में, खासकर एशिया में या और भी एरिया में यहाँ पर डेवलपमेंट का ये काम करता है, तो काफी एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ से बोल सकते हैं। वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन डीसी यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंदर में। वर्ल्ड बैंक ग्रुप इसके पापा है, 1944 में इसको बनाया गया था, तो ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके जो हेड है यहाँ पर प्रेसिडेंट है डेविड मालपास और इसके यहाँ पर मासा तागुसु, ये आसाकावा, ठीक है। तो यहाँ पर एमए बोल सकते हैं कि जैसे मैंने बताया था ना कि एमए करके एशियन डेवलपमेंट बैंक के डायरेक्ट प्रेसिडेंट बन गए, ठीक है, और डेविड मालपास, तो इनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट News की ओर। नेक्स्ट जो News निकल कर आ रही है ये एक इंटरनेशनल News है और इस News में यहां पर बात की जा रही है वर्ल्ड का जो स्मॉलेस्ट रेप्टाइल है, स्मॉलेस्ट रेप्टाइल है जिसका नाम है कैमेलियन, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या होता है, इसको आप लोग गिरगिट बोल सकते हैं। तो वर्ल्ड का गिरगिट की प्रजाति का सबसे छोटा जो गिरगिट देखने को मिला है उसके बारे में यहां पर बात की जा रही है। छोटा सा गिरगिट आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो इसके बारे में अगर बात करें यहां पर तो ये डिस्कवर जो किया गया है ये जर्मन जो मेडागास्कर जो साइंटिस्ट की जो टीम थी उनके द्वारा मेडागास्कर वाले एरिया में इसको खोजा गया है। मेडागास्कर अगर आप लोग देखना चाहें तो यहां पर आप लोग देखते हैं ये है मेडागास्कर मोजाम्बिक चैनल से यहाँ पर ये मोजाम्बिकी से अलग होता है। अगर एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग अपनी कंट्री कंपेयर में देखना चाहते हैं तो यहां से आप लोग देखिएगा, ये है मेडागास्कर, ये हो गया मोजाम्बिक, ठीक है। तो एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों के सामने है। तो ये माना जा रहा है कि ये काफी छोटा है और इसकी जो यहाँ पर जो टीम है उनके द्वारा 1 मेल और 1 फीमेल, जिसको यहाँ पर ब्रोकीसिया नाना का नाम दिया गया, ये जो स्पीसीज है, तो ये 2012 में यहां पर देखने को मिली थी। अकॉर्डिंग टू अगर बात करें यहां पर जो बावरियन जो स्टेट कलेक्शन है जूलॉजी इन म्यूनिक, ठीक है, जर्मनी के अंदर में, तो उनके द्वारा नैनो जो कैमेलियन है यहां पर ये बोला गया स्मॉलेस्ट है। अगर बात करें लगभग 11,500 के करीब नॉन स्पीसीज हैं, तो उसमें ये काफी छोटा रेप्टाइल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो न्यू कैमेलियन जो है यहां पर ये बेसिकली जो आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ये बोला जा रहा है कि रेन फॉरेस्ट जो फॉरेस्ट होते हैं, यानी कि जो नॉर्दर्न मेडागास्कर के अंदर जो एरिया है वहां पर ये पाए जाते हैं, पर लेकिन इनको एक्सटिंक्ट की बोला जा रहा है कि हो सकता है, क्योंकि अभी पाया जा रहा है तो इसके बारे में कोई ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, हो सकता है बच्चों आगे और भी चीजें मिलेंगी, तो यहां पर इसको एक्सटिंक्ट की कैटेगरी में बोला जा रहा है कि माना जा सकता है। बाकी जो दूसरे अगर बात करें गिरगिट के बारे में, उन गिरगिट को क्रिटिकली इंडेंजर्ड की लिस्ट में रखा गया है। कहां पर? यह है International Union for Conservation of Nature, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग IUCN बोलते हैं। तो IUCN की रेड लिस्ट में यहां पर इनको इस कैटेगरी में रखा गया, थ्रेटन स्पीसीज की जो कैटेगरी आप लोग बोलते हैं। मेडागास्कर में अगर बात करें जो यहां पर गिरगिट की जो प्रजाति है, ऑल ओवर वर्ल्ड में जितनी प्रजाति पाई जाती है उसका 2/3 ये मेडागास्कर में पाई जाती है अकेले में, ठीक है। जो मैंने भी आप लोगों को दिखाया ना ये मेडागास्कर, तो यहां पर अकेले इतने गिरगिट पाए जाते हैं जो 2/3 एरिया यहां पर बोला जा रहा है। 2/3 एरिया नहीं, सॉरी 2/3 जो प्रजाति है इनकी, ये थोड़ी से जो गर्म एरिया में पाई जाती है, क्योंकि आप लोगों को पता है मेडागास्कर इक्वेटर की साइड में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में जहां पर रेन फॉरेस्ट है, यानी कि काफी बारिश होती है और थोड़ा मरुस्थलीकरण भी जहां पर देखने को मिलता है, खासकर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा जहां रेतीला एरिया होता है वहां पर भी पाई जाती है। कई बार मूवीज में देखा होगा ना, जब रेतीला कुछ चीजें दिखाई जाती है तो गिरगिट दिखाया जाता है नॉर्मली, ठीक है। ये इनकी जो इंटरेस्टिंग जो क्वालिटी है, एबिलिटी आप लोग बोल सकते हैं, ये होती है कि अपनी बॉडी का कलर चेंज कर लेते हैं। हमारी कंट्री में कहां पर पाए जाते हैं? नॉर्मल सी बात है, इंडिया में पाए जाएंगे थार डेजर्ट वाले एरिया में, इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पर भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, और श्रीलंका में भी यहां पर ये पाए जाते हैं अगर हम लोग बात करें अपने आसपास वाले रीजन के बारे में तो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट News थी, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा, कहां पर पाया गया, क्या पाया गया, क्या चीजें हैं, एक कंट्री की लोकेशन के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है। तो कई सारे तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट News की ओर। ये है राज्य के बारे में। ये जो News है यहाँ पर ये बात करिए, ये जो ब्यूटीफुल आप लोगों को ये बत्तख देखने को मिल रही है, ये काफी प्यारी सी मासूम सी यहाँ पर बत्तख आप लोग पिक्चर में देख सकते हैं। इसको सबसे सुंदर जो बत्तख का भी दर्जा इसको दिया गया है। तो ये मैंडारिन डक है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये मगुरई मोटापोंग जो भील है आसाम के अंदर में, तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, तो वहां पर ये काफी सालों के बाद ये देखने को मिली है, यानी कि लगभग सदियों के बाद यहां पर देखने को मिली है। ये जो डक है ये रेयरली विजिट करती है इंडिया के अंदर में।
ठीक है, तो बात जो कही जा रही है ये एक तरीके से यूजुअली एक माइग्रेटेड बर्ड है। अगर बात करें डिब्रू रिवर में, आसाम के अंदर यहाँ पर डिब्रू रिवर में जो बेसिकली अगर देखेंगे आप लोग यहाँ पर यह है रोंगौरा जो एरिया है तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, 1902 में इसको देखा गया था, तो लगभग 100 साल से भी बाद में इसको यहाँ पर फिलहाल देखा जा रहा है। इसके अलावा अगर मणिपुर में बात करें इसको तो लोकतक जो लेक है वो कहां पर है, मणिपुर में, 2013 में इसको देखा गया था। इसी के साथ में सतवोइनी भील है यहां पर मानस जो नेशनल पार्क के अंदर। इसी के साथ में टाइगर रिजर्व इन आसाम जिसका नाम है यहां पर यह बक्सा डिस्ट्रिक्ट, इसमें 2014 में इसको देखा गया था। यानी कि बड़ी रेगुलरली नहीं देखती है ये, आप लोग जो इसको देख रहे हैं इतनी रेगुलरली नहीं दिखती है, बड़ी ही ऐसा है कि बार बार आप लोगों को नहीं दिखेगी, रेयरली दिखेगी यहां पर ये। इसका जो नाम है, जो साइंटिफिक नेम अगर इसके बारे में बात करें तो यह है यहां पर इसका नाम है एक्स गैलेरिकुलाता। ठीक है, तो यहां पर ये इसका नाम है एक्स गैलेरिकुलाता। तो इसको जो आइडेंटिफाई किया गया था स्वीडिश जो बोटनिस्ट थे जिनका नाम है कार्ल लेनिनस, इनके द्वारा 1758 में यहां पर इसको बेसिकली आइडेंटिफाई किया गया था, यानी कि काफी पुराने टाइम की यहां पर बात की जा रही है। इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि मोस्ट ब्यूटीफुल डक है ऑन the planet यार, यानी कि सबसे सुंदर चिड़िया एक बत्तख जो है जो पाई जाती है। खुद ही भी आप लोग देख लीजिए कितनी प्यारी लग रही है, ऐसा लग रहा है किसी ने पेंटिंग कर रखी है। इसके पंख वगैरह देखिए आप लोग यहाँ पर, तो ये मोस्ट ब्यूटीफुल बत्तख है अगर इसके बारे में बात करें। इसी के साथ में जो बर्ड है यहाँ पर ये जिसके बारे में बात की जा रही है, फीड कहीं से होती है, खाना क्या खाती है, तो फल फ्रूट्स वगैरह, इंसेक्ट्स या स्नेल या फिर जो स्मॉल छोटी छोटी फिश होती है, तो ये चीजें खाती है, यानी कि शाकाहारी और मांसाहारी दोनों चीजें खाती है, तो इंसानों की कैटेगरी वाली चीजें। <laughs> पाई कहां पर जाती है, जहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा टेम्परेट फॉरेस्ट, जहां पर खासकर रिवर होगी, स्ट्रीम होगी या फ्रेश वाटर जो लेक होगी, यानी कि नदियां नालों के पास में ही आप लोगों को देखने को मिलेगी। नॉर्मली अगर बात करें तो नेटिव यानी कि पाई जाती है एशिया के अंदर में, पर लेकिन आज की डेट में यहां पर वेस्टर्न यूरोप और जो अमेरिका के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिल जाती है। पर लेकिन वीआईपी देखो कितनी वीआईपी है, बच्चे देने के लिए रसिया, कोरिया, जापान या फिर चाइना का जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है वहां पर जाती है, यानी कि इसको मौसम वहां पर अच्छा लगता है जिस जब यहां पर इसका जो बच्चे देने का टाइम होता है, तो यहां पर ये बच्चे देने के लिए जो यहां पर मगऊ मोन्टापुंग जो वेटलैंड है यहां पर, जो मुगुरी जो मोटापुंग जो वेटलैंड है यहां पर, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, ये काफी इंपॉर्टेंट बर्ड सेंचुरी है जिसको बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के द्वारा बोला गया कि यहां पर ये डिब्रू सिकोहो जो नेशनल पार्क है इन अपर आसाम, तो वहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट बात किस लिए बता रहा हूं इतनी सारी चीजें इसके बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मई के महीने में भी ये News में थी। मई के महीने में क्या होता, ऑयल इंडिया लिमिटेड का जो यहां पर एक ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा यहां पर काफी एक दिक्कत थी और वहां पर आग लगी थी इस पर्टिकुलर एरिया में, तो कई सारी जो मछलियां हैं, कई सारे स्नेक, सांप और कई सारी इंडेंजर्ड जो गंगेटिक जो डॉल्फिन है उनकी जान चली गई थी यहां पर उस टाइम पर जब ऑयल स्पिल हुआ, यानी कि जब इसमें ऑयल निकला तो उस टाइम पर भी ये News में थी। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए इस पर्टिकुलर वेटलैंड के बारे में तो कंफ्यूज मत होना, डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आप लोग बोलेंगे कहां से आ गया क्वेश्चन, तो भाई साहब यहां से आ गया, ठीक है। तो कई बार News में आ चुका है तो याद रखना।
बाकी कुछ छोटी छोटी चीजें आसाम के बारे में, अगर आसाम से आप लोग बिलोंग करते हैं तो ये चीजें आप लोग थोड़ा याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर रिवर भी है और जो ब्रह्मपुत्र रिवर है, ड्रिंक यहाँ पर टी आप लोगों को देखने को मिलेगी। बाकी आसाम जो है यहाँ पर इसकी capital Dispur, chief minister Sarbananda Sonowal, ठीक है। तो यहाँ पर ये नॉर्थ ईस्ट में हमारा राज्य है। इसको अगर मैप में आप लोग थोड़ा सा और ढंग से देखना चाहते हैं आसाम को, ताकि आप लोग लंबे समय तक याद रख पाए, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं आसाम जो है हमारी कंट्री में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, ये हो गया यहाँ पर मणिपुर, मिजोरम और यहाँ पर त्रिपुरा और मेघालय, और इधर आप लोगों को देखने को मिलेगा वेस्ट बंगाल, और यहाँ पर हो गया सिक्किम। तो ये सारे राज्य आप लोगों को देखने को मिलेगा आसाम के द्वारा टच किए जाते हैं। तो पूछे कि आसाम को कितने राज्य टच करते हैं, तो सिक्किम नहीं, सिक्किम कहां से आ गया, गलत बोल दिया, ठीक है, सॉरी सिक्किम नहीं है, सिक्किम तो वेस्ट बंगाल को टच करता है। तो वेस्ट बंगाल टच करता है, एक हो गया, मेघालय 2, त्रिपुरा 3, मिजोरम 4, मणिपुर 5, नागालैंड 6 और अरुणाचल प्रदेश 7। तो 7 राज्य आसाम को टच करते हैं, याद रखना। इंटरनेशनल बाउंड्री क्या है आसाम की, अगर आप लोगों से कोई पूछे तो इंटरनेशनली आसाम को यहां पर भूटान और बांग्लादेश टच करता है, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल बाउंड्री हो गई। तो क्वेश्चन अगर बने तो कंफ्यूज मत होना। एग्रीकल्चर के बारे में यहां पर बात की जा रही है, क्या बात की जा रही है उसको समझने की कोशिश करते हैं। बोला जा रहा है certified jute seed distribution plant. तो जो जूट का एक सर्टिफाइड सीड डिस्ट्रीब्यूशन ये योजना की बात की जा रही है बेसिकली, तो ये किसके द्वारा काम किया जाएगा, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा ये काम किया जाएगा, जो कि स्मृति ईरानी जी के अंडर में है। तो इसके द्वारा यहां पर जूट केयर नाम का प्रोग्राम सामने निकल कर आ रहा है। सबसे पहले तो जूट केयर की आप लोगों को फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, तब आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहां पर जो जूट आई केयर है, बेसिकली केयर नहीं आई केयर, इसका मतलब है यहां पर improved cultivation and advance retting exercise for jute. तो जूट को और इंप्रूव करने की बात की जा रही है। तो ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था 2015 में, ठीक है, ताकि जूट को और अच्छे लेवल पर हम लोग इंप्रूव कर सकें। अब समझते हैं, यहां पर बात की जा रही है जूट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के बारे में। तो इसके बारे में क्या क्या बातें की जा रही है समझ लेते हैं। तो जूट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा यहां पर बोला गया कि एक इसके द्वारा एमओयू साइन किया गया, जिसको मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या एक तरीका एग्रीमेंट आप लोग बोल सकते हैं। ये नेशनल सीड कॉर्पोरेशन की कमर्शियली डिस्ट्रीब्यूशन जो किया जाता है लगभग 1000 जो metric ton certified jute seed का 2021-22 में, तो उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। देखिए कई सारे बच्चे ये बोल रहे थे, कई बार मैंने देख लिया कि ये जो वीडियो होती है इनको मत लगाया करो, अगर आप लोगों को लगता है नहीं लगानी है, मैं बेसिकली कई बार इसलिए लगाता हूँ, एक तो थोड़ा सा कई सारी चीज समझाने में आसानी रहती है, जैसे अभी मैंने आप लोगों को समझाया, ठीक है, उस बत्तख के बारे में या फिर जो वो एक्सीडेंट के बारे में समझाया, तो इसलिए लगाता हूं। कई सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर डिस्टर्बेंस होता है, ठीक है, तो कोशिश किया करूंगा या तो लगाना बंद कर दूंगा, या फिर अगर आप लोगों को इससे डिस्टर्बेंस होता है तो डिस्टर्बेंस के लिए तो खैर नहीं थी ये चीजें, अगर डिस्टर्बेंस लग रहा है तो इसको नहीं लगाया जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह कि अगर फिर भी अगर लगता है तो कोशिश किया करूंगा कि कई बार याद रहेगा अगर, तो वीडियो को पॉज कर दिया करूंगा, ठीक है। तो दोनों ही तरीके हैं। वैसे मुझे तो और ज्यादा मेहनत ही लग रही है इन चीजों में, इसको अगर नहीं लगाऊंगा तो और टाइम बच जाएगा मेरा। तो ये आप लोगों को बेसिकली समझाने के लिए चीजें लगाई गई थी, ठीक है। अगर इसमें आप लोगों को दिक्कत हो रही है तो कोई बात नहीं है। कई सारे रेगुलर कमेंट देख रहा हूं मैं, कई सारे बच्चे मेल भी किया इवन कई सारों ने, तो अगर ऐसी बात है तो फिर इनको हटा दिया जाएगा, ठीक है। देख लीजिए अगर जैसा भी आप लोगों को लग रहा है, या फिर पॉज कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जिसमें टाइम लगेगा लगा दूंगा, वरना पॉज कर दिया करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ओके।
अगर आगे बात करें यहाँ पर तो बात की जा रही है जो सर्टिफाइड जो जूट सीड जो डिस्ट्रीब्यूशन प्लांट है यहाँ पर, इसके चलते जो सर्टिफिकेट है यहाँ पर बोला जा रहा है कि लगभग 55% एरिया जो जूट कल्टीवेशन का है उसमें यहाँ पर ये प्रोवाइड कराया जाएगा। जो सर्टिफाइड जूट अगर निकल कर आते हैं तो बोला जाता है कि एक जेनेटिक आइडेंटिटी होती है, प्योरिटी होती है। देखिए हमारी कंट्री में अगर बात करें जो हमारी गायें हैं, जो इसको देसी गायें आप लोग बोलते हैं, एक तो वो वाली कैटेगरी की गायें, एक है जो मिक्स ब्रीड आती है जिसे अमेरिकन गायें आप लोग बोलते हैं, तो वो उतनी प्योर नहीं मानी जाती जितनी हमारी खुद की गायें हैं। तो इसी तरीके से जो क्रॉप है कई सारी जो हमारी लोकल क्रॉप्स हैं उनमें अगर ब्रीडिंग, उनमें अगर उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप में अगर लेकर आ रहे हैं तो उनमें अलग चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो अपनी खुद की जो आइडेंटिटी रखती है, जो प्योरिटी होती है, उसके बारे में बात की जा रही है। वो वाले जो सीड है उनके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात की जाती है। हमारी कंट्री में जो बेनिफिट है बोला जा रहा है लगभग 5 लाख किसानों को होगा जो कि जूट की खेती करते हैं, तो काफी ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो ये बोला जा रहा है कि उनसे एक ग्रेडेड ऊपर बढ़ी हुई चीजें नजर आएंगी, यानी कि इंप्रूव क्वालिटी का जूट आप लोगों को नजर आएगा अगर ये वाले जो सीड को यहां पर ढंग से यूज किया जाता है। और पर हेक्टेयर, हर हेक्टेयर में 10,000 का फायदा होगा किसानों को, तो किसानों को भी काफी ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो जो यहाँ पर ये प्रोग्राम है जिसका नाम है आई केयर, जो 2015 में लॉन्च किया गया था। ये प्रोग्राम किसके द्वारा इनिशिएट किया गया था? तो नेशनल जूट जो बोर्ड है उसके द्वारा मिलकर यहाँ पर central research institute for research in jute और जो एंड अलाइड जो फाइबर है, उसी के साथ में जूट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, तो इन सब की मिली भगत है जिससे यहाँ पर ये वाला प्रोग्राम निकल कर आया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर बात करें यहाँ पर जूट की फार्मिंग के बारे में अगर बात करें तो फार्मिंग फ्रेंडली वे को इंप्रूव करने की कोशिश की जाती है ताकि जो यहाँ पर माइक्रोबियल जो कंसोर्टियम है उसको यूज करके और इंप्रूव किया जा सके जूट को। और इंडिया जो है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पॉइंट याद रखिएगा, इंडिया यानी कि हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा जूट की खेती की जाती है। जूट जिसको लोकल भाषा में आप लोग सन भी बोलते हैं, जिससे जो खाट यानी कि चारपाई बुनने वाले जो बान नहीं होते हैं, जो वो क्या कहते हैं बेसिकली, जो आप लोगों ने रस्सियां जो होती हैं जिससे चारपाई बुनी जाती हैं, ठीक है, वो भी इन्हीं से बनाए जाते हैं। तो नेचुरल फ्रेंडली होता है। और हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा जो देखने को मिलता है ये रिच एलुवियल जो सोइल है, यानी कि गंगा जो ब्रह्मपुत्रा वाला डेल्टा वाला रीजन है, तो वहां पर काफी ज्यादा आप लोगों को देखने को ये मिलता है। मेजर जूट प्रोड्यूसिंग जो स्टेट है तो वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और त्रिपुरा हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा जूट प्रोड्यूस इनके द्वारा किया जाता है। और बाकी इसको गोल्डन फाइबर के नाम से भी जानते हैं जूट को, तो याद रखना। और ये जो इससे बैग वगैरह या फिर आप लोगों ने मुड्ढे देखे, मुड्ढे बनाए जाते हैं, उसमें कई बार उसमें यूज किया जाता है, छोटे छोटे जो बैठने के जो बेसिकली एक छोटी छोटी मुड्ढियां वगैरह बनाई जाती हैं, बैग वगैरह बनाया जाता है, चटाई वगैरह बनाई जाती है। तो ये सारे नेचुरली फ्रेंडली चीजें होती हैं जो इससे बनाई जाती हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। पर्सन इन News के बारे में बात की जा रही है और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी यहाँ पर News है, समझ लेते हैं क्या बात की जा रही है। एक एक्टिविस्ट है जिनका नाम है रोना विल्सन, ठीक है। तो रोना विल्सन को काफी ज्यादा रोना आ रहा है काफी लंबे समय से, यहाँ पर ये जो जेल में बंद है 2018 से, क्योंकि इनके ऊपर केस चल रहा है किसके कनेक्शन में, भीम कोरेगांव जो वायलेंस हुआ था, ठीक है। तो भीम कोरेगांव वायलेंस हुआ था ये मुंबई के अंदर, मतलब एक महाराष्ट्र के अंदर। तो यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन गई कि जो इनके अगेंस्ट जो कार्रवाई चल रही है वो सब गलत है। हुआ क्या था आप लोग पहले वो समझिए।
हुआ यह था कि इनके ऊपर आरोप लगाए गए कि इन्होंने यहां पर जो वायलेंस देखने को मिला उस वायलेंस में इनको एक द्वारा चीजें भड़काई गई हैं। तो अब इनके द्वारा पिटीशन जो वो भड़काई क्यों गई है, क्योंकि इनके लैपटॉप में कुछ ऐसी चीजें पाई गई थी, जो चीजें इनके लैपटॉप में पाई गई थी ये माना गया था कि इन्होंने हरकतें की हैं इनके लैपटॉप में जो चीजें बरामद हुई उनको देखते हुए। पर लेकिन इनके द्वारा अभी पिटीशन डाली गई है कोर्ट के अंदर, तो इनके द्वारा यहां पर यह बोला गया है कि एक कंपनी है, ठीक है, तो एक कंपनी है जो मैसाचुसेट्स में बेस है, जहां MIT है, ठीक है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो ये जो कंपनी है ये हायर की गई मिस्टर विल्सन के द्वारा, अपनी डिफेंस टीम के द्वारा। इस कंपनी के द्वारा जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई आर्सेनल कंसल्टिंग जो रिपोर्ट, उसमें यह बताया गया ये 22 महीने तक, 22 महीने के बाद में यहां पर इनके द्वारा एक बात सामने निकल कर आई है कि इनके कंप्यूटर में जो भी सामान था, इनके कंप्यूटर में जो भी चीजें थी, ये यहां पर एक नेटवेयर यूज किया गया है, एक तरीके का वायरस है कि इनके कंप्यूटर में चीजें डालने के लिए। समझ सकते हैं आप लोग, मान लीजिए मेरे पास में लैपटॉप है और मेरे पास में लैपटॉप में से किसी ने मेरा डेटा चोरी कर लिया। एक तो होता है डेटा को बाहर निकाल लिया, एक होता है डेटा अंदर डाल दिया मेरे लैपटॉप में, ठीक है। तो ये दोनों काम यहां पर किए जा सकते हैं। तो इनके कंप्यूटर में, इनके लैपटॉप में डेटा डाला गया है उसको हैक कर कर, ताकि इनके ऊपर आरोप लगाए जा सके। और ये जो रिमोट एक्सेस ट्रोजन, जिसको रेट का नाम आप लोग बोलते हैं, ये क्या करता है, कंट्रोल कर लेता है पूरे सिस्टम को और उसके हिसाब से यहां पर काम किया जाता है। तो मेलवेयर नॉर्मली दो तरीके से आप लोग देखते हैं, एक तो डेटा को यहां पर ये एक्स्ट्रा फिल्ट्रेशन करते हैं, यानी कि बाहर निकालने का काम करते हैं, पर लेकिन यहां पर ये इनफिल्ट्रेशन वाला सिस्टम देखने को मिला है कि इनके कंप्यूटर में डेटा को डाला गया है ताकि गलत चीजें इनके कंप्यूटर में डाली जा सके और पुलिस वगैरह अगर उसको लेकर जाए, वेरिफिकेशन हो, तो फिर पता चले कि इनके कंप्यूटर में कैसी कैसी चीजें पड़ी हुई हैं। तो कुछ ऐसी चीजें इनके उसमें डाली गई। तो नेटवेयर जो डिस्क्राइब करने के लिए आप लोग समझ सकते हैं एक तरीके का मेलवेयर है। जैसे पेगासस का नाम आप लोगों ने सुना ना पहले, अगर आप लोग लंबे समय से थोड़ा फॉलो कर रहे हैं तो ये व्हाट्सएप को हैक करने वाला एक वायरस देखने को मिला था, जो कि ब्राजील की एक कंपनी के द्वारा अलग अलग कंट्री की गवर्नमेंट को बेचा जाता था ताकि उस कंट्री की जो गवर्नमेंट है वो वहां पर सिक्योरिटी को एक तरीके से दुरुस्त रख सके। तो व्हाट्सएप में बात की गई कई सारे लोगों के द्वारा कि हमारे जो व्हाट्सएप का जो डेटा है वो चोरी किया जा रहा है, उसमें कई सारी बातें यहां पर देखने को मिली। तो कई सारे नेशन को यहां पर यह बेचा गया था, तो उस टाइम पर भी काफी ज्यादा News में आया था। तो ये उसी पैटर्न में यहां पर कुछ चीजें हैं, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी जो डिवाइस है उनके ऊपर आप लोग ट्रस्ट तो कर सकते हैं, पर लेकिन इतना भी ट्रस्ट आप लोग नहीं कर सकते हैं कि वो हर जगह आप लोगों के लिए हर बिल्कुल सही तरीके से साबित हो। तो ये इसके बारे में कुछ चीजें हैं जिनका आइडिया आप लोग रख सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट News की ओर। ये बात की जा रही है प्लेस इन News के बारे में। तो ये प्लेस है यहाँ पर जो News में, ये वेम्बनाद लेक। वेम्बनाद जो लेक है यहाँ पर ये कहां पर है? ये केरला के अंदर। काफी लार्ज स्केल पर कई बार आप लोगों ने News में इसके बारे में सुना होगा। अभी रिसेंटली वेम्बनाद लेक के आसपास में रिजोर्ट बनाए गए थे, जो छोटे छोटे से घर बनाए गए थे जिनको बाद में बेचा गया अलग अलग कंपनी, अलग अलग लोगों को। तो यहाँ पर ये बेसिकली काइपो जो केरला रिजोर्ट जो प्राइवेट लिमिटेड थी उसके द्वारा यहाँ पर ये बनाए गए थे।
और यहाँ पर ये नेदिया थुरथु, ठीक है, तो नेदिया थुरथु एक आइलैंड है यहाँ पर वेमनाद लेक के पास में, वहां पर ये देखने को मिले, ठीक है। तो जो वेमनाद है यहाँ पर, इसको वेमनाद क्याल या फिर वेमनाद कोल के नाम से भी हम लोग जानते हैं। हमारी कंट्री में लार्जेस्ट इंडिया और लार्जेस्ट लेक है इंडिया के अंदर में, और लार्जेस्ट लेक है केरला के अंदर में, ठीक है। तो सॉरी, लॉन्गेस्ट लेक है इंडिया के अंदर में और लार्जेस्ट लेक है केरला के अंदर में। लगभग 2033 स्क्वायर किलोमीटर में ये फैली हुई है। और रामसर साइट के बारे में बात करें, रामसर साइट क्या है, ये आप लोग लेक को बोल सकते हैं या फिर कोई भी ऐसा एरिया जहां पर थोड़ा आप लोगों को पानी वगैरह जो देखने को मिलता है, जैसे कि नदियां, नाले के वगैरह, ये इस तरीके की चीजें जो हैं, ठीक है, बेसिकली जहां पानी रुका हुआ आप लोगों को देखने को मिलता है उस कैटेगरी के जो वेटलैंड होते हैं। तो यहाँ पर ये सुंदरवन का जो आप लोगों को एरिया देखने को मिलता है वेस्ट बंगाल के अंदर, उसके बाद में अगर बात करें तो सेकंड लार्जेस्ट है, तो पहला सुंदरवन है, याद रखिएगा वेटलैंड के बारे में। तो रामसर ईरान के अंदर है यहाँ पर बेसिकली सिटी जहां पर एक कन्वेंशन हुआ, इनको सेव करने की बात की गई, तो तब से इसका नाम रामसर साइट रखा गया है। कन्वेंशन जो था वो पिक्चर में आया था 1971 में, जो साइन किया गया था और बेसिकली इंप्लीमेंट किया गया था उसको 1975 में। याद होगा मैंने आप लोगों को बताया भी था कि जब बांग्लादेश बना तब यहां पर यह कन्वेंशन आया पिक्चर में, बेसिकली साइन किया गया, इंप्लीमेंट किया गया जब हमारी कंट्री में इमरजेंसी लगी, ठीक है, याद होगा आप लोगों को। तो वमनाद जो लेक है यहां पर ये कोटियाम, इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है पुन्नमाद लेक, ये अलपुजा और कोची लेक इन कोची, ठीक है। तो ये कई सारे एरिया में आप लोगों को चीजें देखने को मिलती हैं। बेसिकली एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग यहां पर इसकी देख सकते हैं। केरला के बारे में बात की जा रही है, केरला को तमिलनाडु और कर्नाटका दो राज्य टच करते हैं, ठीक है। केरला में एक पुडुचेरी का डिस्ट्रिक्ट है, उसका नाम तो जरा आप लोग बताइए, आप लोगों को उसका नाम बताना है। देखते हैं आप में से किस कौन कौन बता पाते हैं, News में है, कई बार मैं डिस्कस कर चुका हूं। अगर बात करें यहां पर नेहरू ट्रॉफी बोट रेस के बारे में, तो वो भी यहां पर इस पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों को देखने को मिलती है। और वेमनाद जो लेक है यहां पर, जो वेमनाद जो वेटलैंड है यहां पर, ये नेशनल वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम के तहत भी इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा आइडेंटिफाई किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट News की ओर। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट News यहां पर निकल कर आ रही है, ये एक सोशल इश्यू से रिलेटेड News है और ये खासकर आज की डेट के जो नवयुवक हैं, जैसे कि आप लोग हो गए यहाँ पर, तो उसको अप्रिशिएट किया है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने अपने रिसेंट जजमेंट में यह कहा है कि इंटर मैरिजेज जो हो रही हैं वो काफी इंपॉर्टेंट है हमारी सोसाइटी के लिए। हमारी सोसाइटी में आखिर दिक्कत क्या देखने को मिलती है? हमारी सोसाइटी में दिक्कत ये देखने को मिलती है आज के डेट में अगर आप लोग बात करिए तो सोसाइटी के अंदर जो लोग हैं वो कास्ट को लेकर, रिलीजन को लेकर एक दूसरे शादी नहीं करते हैं, जिसकी वजह से कास्ट रिलीजन ये वाली चीजें जो है वो काफी ज्यादा तकड़े लेवल पर रहती हैं। अगर ये कास्ट वाली जो चीजें हैं, भाई साहब इस कास्ट में शादी मत कर लेना, इस पर्टिकुलर रिलीजन की कम्युनिटी के साथ में शादी मत कर लेना, पर लेकिन जो आज के डेट में पढ़े लिखे जो बच्चे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो कास्ट वगैरह इन सब चीजों से ऊपर उठ के वो बेसिकली जो शादी कर रहे हैं वो देख रहे हैं कि मेरे लिए पार्टनर सही है कि नहीं है, तो उस पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है। तो एजुकेटेड जो यंगर बॉय और गर्ल है यहाँ पर वो चूज कर रहे हैं अपना लाइफ पार्टनर अपने हिसाब से, इन सब चीजों से ऊपर उठते हुए, कास्ट और कम्युनिटी से ऊपर उठते हुए, तो जो उनके साथ में सही थॉट प्रोसेसर रख पा रहा है, जिसकी विचार उनके साथ में मिल पा रहे हैं, तो उसके साथ में रिलेशनशिप में जाना या शादी करना ज्यादा पसंद की जा रही है यंग जनरेशन के लिए। मैं नहीं बोल रहा हूं, ये कौन बोल रहा है, ये सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आप लोग सोशल इंटीग्रेशन के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर सोसाइटी में आप लोग कुछ ऐसा माहौल दिखाना है कि सोसाइटी में अच्छा माहौल बनाना है, तो उसको भी लिखने के लिए आप लोग सपोर्ट कर सकते हैं। और ये सुप्रीम कोर्ट तो बोल रहे हैं, हमारे संविधान के जो निर्माता थे भीमराव अंबेडकर साहब, उनके द्वारा भी ये बात बोली गई थी कि I am convinced, यानी कि वो भी कन्विंस्ड थे इससे कि एक रेमेडी जो है वो है इंटरमैरिज। अगर एक कास्ट से दूसरे कास्ट में शादी की जाती है तो जो कास्ट वाला जो टैबू है सोसाइटी के अंदर वो कम होता हुआ नजर आएगा। ये बात भीमराव अंबेडकर साहब के द्वारा भी बोली गई थी। तो कास्ट और कम्युनिटी की जो टेंशन है उससे वो भी रिड्यूस होगी, क्योंकि जब मिक्स हो जाएंगी चीजें, इंटरमैरिज हो जाएगी कि हाँ एक ही कास्ट में, तो फिर अपने सारे रिश्तेदार बन जाएंगे, सब एक दूसरे के यार दोस्त रिश्तेदार रहेंगे, तो जो ये झड़प है, जो ये लड़ाई है, ये भी यहां पर कम होती नजर आएंगी। ऐसी बात यहां पर बोली जा रही है। आप लोगों का क्या राय है इसके बारे में, यस या फिर नो? तो आप लोग इसके बारे में अपनी राय बता सकते हैं कि आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं, हाँ या फिर ना। आगे बात करते हैं <coughs> सॉरी, गवर्नमेंट स्कीम के बारे में। ये जो गवर्नमेंट स्कीम निकल कर आ रही है इसका नाम है संकल्प। तो संकल्प के बारे में बात कर लेते हैं, क्या बात की जा रही है संकल्प के बारे में। तो बोला जा रहा है यहां पर संकल्प की पहले फुल फॉर्म आप लोग जानिए, skill acquisition knowledge awareness and livelihood programme. Skill acquisition, skill होनी चाहिए आप लोगों के पास में, एक्वायर करनी है, नॉलेज अवेयरनेस लाइवलीहुड प्रोग्राम इसको बोला गया है। तो इसके लिए जो लोन दिया गया है ये दिया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वर्ल्ड बैंक के द्वारा असिस्टेड ये प्रोग्राम है, यानी कि हेल्प किया गया प्रोग्राम है यहाँ पर ये, जिसके चलते यहाँ पर कई सारे एरिया में चीजों को स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जा रही है। स्किल जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट स्किल है जो एडमिनिस्ट्रेशन है, और इसी के साथ में जो डिस्ट्रिक्ट स्किल कमेटी है वो भी यहाँ पर फोकस में लाई जा रही है। 2 ईयर जो एकेडमिक प्रोग्राम है यहाँ पर, जिसके चलते यहाँ पर ये बेसिकली डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस यहाँ पर दिया जाता है स्किल डेवलपमेंट के लिए। तो हमारी कंट्री में जो ministry of skill and development entrepreneurship है उसके द्वारा यहाँ पर बात की जा रही है ट्रांसफॉर्मिंग स्किल थ्रू स्ट्रेटेजिक जो पार्टनरशिप है, किसके अंडर, संकल्प के अंदर। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है किस पर्टिकुलर पर्पज के लिए यहाँ पर ये, ठीक है। बाकी अगर आगे बात करें तो यहाँ पर जो इकोसिस्टम तैयार करने की कोशिश की जा रही है संकल्प के थ्रू, यहाँ पर ट्रेनिंग बात की जा रही है, ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर, जो ट्रेनर है उनकी भी ट्रेनिंग, जैसे कि मान लीजिए मुझे पढ़ाने की ट्रेनिंग लेनी है, तो यानी कि मैं भी एज ए टीचिंग की ट्रेनिंग लूं यहाँ पर जाकर, ताकि और अच्छे से पढ़ा सकूं। इसी के साथ में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की भी यहाँ पर कोशिश की जाएगी, मिलकर काम किया जाएगा, और वोकेशनल एजुकेशनल ट्रेनिंग भी यहाँ पर दी जाएगी, टेक्निकल वोकेशनल एजुकेशनल ट्रेनिंग। तो इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है award for the excellence in the district skill development planning में, ये यहां पर अंडर संकल्प 2018 के इसको स्टार्ट किया गया था कि अवार्ड भी दिए जाएंगे। तो एक तरीके से किसी को अगर छोटा सा अवार्ड दे दे तो इंसान खुश हो जाता है और जोर तोड़ से काम करता है, तो उसकी बात की जा रही है।
नेक्स्ट जो News है यहाँ पर ये बात की जा रही है इकोनॉमी के बारे में। तो ये जो News यहाँ पर निकल कर आ रही है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की साइड से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा बात की जा रही है, कुछ डायरेक्टिव्स लाए गए हैं हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी कौन सी होती है? जो यहाँ पर हाउसिंग के लिए फाइनेंस देती है, यानी कि वो कंपनी जो हाउसिंग के लिए फाइनेंस देती है, यानी कि घर बनाने के लिए फाइनेंस देती है। तो हाउसिंग जो फाइनेंस कंपनी है ये स्पेशलाइज है non banking finance and companies, जिसको एनबीएफसीज बोलते हैं। यानी कि ऐसी नहीं है कि आप लोग इसके जाकर अंदर जाकर अकाउंट खुलवा लोगे, ठीक है। तो इस तरीके से चीजें नहीं होती है, बेसिकली लोन टाइप में चीजें देने की काम करती है। तो उसकी न्यू डेफिनेशन लाई गई है। तो जो न्यू डेफिनेशन उसमें क्या बोला गया है कि जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है वो as a non banking finance company है, जो कि लगभग 50% जो एसेट्स है वो हाउसिंग लोन के अंदर देगी और 75% जो should be individual home buyer, इसमें से 75% जो होना चाहिए वो जो इंडिविजुअल होम बायर है उसको देना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ में यहाँ पर जो बेसिकली रेगुलेट किया जा रहा है नेशनल हाउसिंग जो बैंक है 2019 से यहाँ पर जो आरबीआई के द्वारा ये यहाँ पर पावर रेगुलेट करने की इसको ली गई, तो उसके बारे में बात की जा रही है। RBI took over the power to regulate the जो हाउसिंग फाइनेंसिस बैंक है, तो यहाँ पर कहां से जो नेशनल हाउसिंग बैंक होता है उससे, तो आरबीआई के अंडर ये चीजें चल रही हैं। तो जो यहाँ पर डायरेक्शन दी जा रही है ये फोर्स में आएगी ताकि जो प्रिवेंट किया जा सके इसमें जो मिसकंडक्ट देखने को मिलता है कई बार यहाँ पर एक तरीके से डिस्क्रिमिनेटल जो इंटरेस्ट जो रहते हैं अपने जो डिपॉजिटर हैं उनको प्रॉपर चीजें नहीं मिलती हैं, पैसे लगा दिए जाते हैं उनको प्रॉपर सिस्टम नहीं मिल पाता है, तो उसको सुधारने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। अगर बात करें नेशनल हाउसिंग बैंक के बारे में तो 1988 में इसको बनाया गया था और न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा और Reserve Bank of India parent organisation है, ठीक है। इसी के साथ में मैनेजिंग जो डायरेक्टर है यहाँ पर ये है यहाँ पर श्री राम कल्याणरम, ठीक है, यहाँ पर कल्याण रमन, ठीक है, तो इनका नाम याद रखते हैं। इसी के साथ में Reserve Bank of India Shaktikanta Das है यहाँ पर। नेक्स्ट अगर बात की जाए ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर यहाँ पर ये आता है हमारी कंट्री का बैंक, ठीक है, जो बेसिकली सेंट्रल बैंक भी जिसको आप लोग बोलते हैं, ओके। तो इसके बारे में इंफॉर्मेशन हो गई। एक और छोटी सी News है यहाँ पर, ये हेल्थ के बारे में बात करते हैं। तो हेल्थ के बारे में बात की जा रही है कि मलेरिया मॉस्किटो जो वेक्टर है उसको यहाँ पर आइडेंटिफाई किया गया है। तो बात की जा रही है साइंटिस्ट के द्वारा अनवील किया गया, डिटेल बताई जा रही है जो जीनोम होता है जो मलेरिया का उसके बारे में, यानी कि मलेरिया का जो जीनोम है यानी कि किस किस चीज से मिलकर बना हुआ है, ताकि जो मच्छर जनित बीमारी है उसका सॉल्यूशन हम लोग निकाल सकें, ये बात बोली जा रही है, ठीक है। तो इसके बारे में अगर बात करें तो ये डिजीज जो ट्रांसमिशन है उसके बारे में अगर बात करें तो यहां पर बात की जा रही है कि इंजीनियरिंग जो एडवांस फॉर्म है डिफेंस की, तो उसके चलते यहां पर फोकस ये किया जा रहा है कि अगर पता चल जाता है इसके बारे में डिटेल में तो जो क्रिस्पर है या फिर जीन एडिटिंग जो टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में अभी नोबेल प्राइज भी मिला था, जिसके बारे में बात की थी हम लोगों ने, तो उसके बारे में अगर बात करें तो और अच्छे से जो मच्छर जनित बीमारी है उसका सोल्यूशन हम लोग निकाल पाएंगे। तो यहां पर जो बात की जा रही है CRISPR technology, gene editing technology जो एक टूल है यहां पर अलाउ करेगा रिसर्चर को ताकि डीएनए सीक्वेंसिंग और मॉडिफाइड किया जा सके और जो मच्छर जनित बीमारी है उसका इलाज हम लोग निकाल सकें। तो ये काफी एक अच्छी News आप लोग बोल सकते हैं।
जो इसका अपग्रेडेड नाम है यहाँ पर, इसका नाम है एनाफेली स्टेफेंसी, ठीक है। तो ये इसके जीनोम का नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। और बात ये की जा रही है लगभग 3000 जो जीन है यहाँ पर ये प्रीवियसली इवेट किए गए, स्क्रूटनी की गई, उसके बाद में यहाँ पर ये चीजें देखने को मिली। इससे क्या होगा, अच्छे तरीके से आप लोग यहाँ पर रोल प्ले कर पाएंगे ब्लड जो फीडिंग है उसमें, मेटाबॉलिज्म जो यहाँ पर मेटाबॉलिज्म इंजेस्टेड जो ब्लड मील है उसके ऊपर भी फोकस अच्छे से किया जाएगा। रिप्रोडक्शन या फिर इम्यूनिटी अगेंस्ट the जो माइक्रोबियल जो पैरासाइट है, मच्छर जनित बीमारी फैलाने वाली जो चीजें, उसको भी हम लोग अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे, ऐसा बोला जा रहा है। तो जो मलेरिया के जो बायोलॉजिस्ट है उनको रेफरेंस मिल जाएगा अच्छे लेवल पर। और हमारी कंट्री में जो टारगेट है, नेशनल जो गोल है मलेरिया एलिमिनेशन का हमारी कंट्री का, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, कब तक का ये 2030 तक का है। ये माना जा रहा है कि 2030 तक का मलेरिया की बीमारी हम लोग को अपनी कंट्री में से उखाड़ कर फेंकनी है। तो ये था आज का हमारा नन्ना सा मुन्ना सा प्यारा सा डिस्कशन। अब यहाँ पर देखते हैं क्या क्या डिस्कस किया। इसके बाद में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे गए थे, वो आप लोग अटेम्प्ट करने और रिवीजन भी करेंगे। सबसे पहले इंटरनेशनल News के बारे में अगर हम लोग बातें करें यहाँ पर, तो क्या बातें की जा रही है, तो यहाँ पर बात की जा रही है जो वर्ल्ड स्मॉलेस्ट रेप्टाइल के बारे में। तो जो हम लोगों ने देखा, ये देखिए नाखून के बराबर ये आप लोगों को देखने को मिल रहा है, इतना छोटा सा ये आप लोग यहाँ पर गिरगिट का जो कैटेगरी का देखने को मिलेगा, ठीक है। ये कहां पर है, ये मेडागास्कर के अंदर है। अगर बात करें यहाँ पर स्मॉलेस्ट जो रेप्टाइल हम लोगों ने देखा, नेशनल News में हम लोगों ने जो क्रेस बैरियर है उसके बारे में जाना, जिनको स्टील से हटाकर इसका बनाने की कोशिश की जा रही है। नेक्स्ट हम लोगों ने स्टेट के बारे में जो News देखी, ये मंडारिन डक जो कि काफी ब्यूटीफुल डक है, बत्तख है, उसके बारे में हम लोगों ने जाना काफी डिटेल में इसके बारे में। इकोनॉमी में हम लोगों ने यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड जो बात की हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के बारे में, तो ये समझा। एग्रीकल्चर में यहाँ पर जो सर्टिफाइड जूट सीड डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी कि जो जूट से रिलेटेड खेती के बारे में और कहां कहां पर ये होता है हमारी कंट्री में, वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये सारे एरिया के बारे में जाना। पर्सन इन News में हम लोगों ने देखा यहाँ पर रोना विल्सन के बारे में, तो ये रो रहे हैं काफी लंबे समय से क्योंकि दिक्कतें आप लोग देख ही रहे हैं क्या चल रही हैं। प्लेस इन News में वेमनाद लेक के बारे में जाना, तो कहां पर ये लोकेटेड है, क्या क्या चीजें हैं, वो सारी चीजें इसके बारे में समझी। हेल्थ के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर ये मलेरिया मॉस्किटो जो वेक्टर है उसके बारे में जाना, जो कि इंपॉर्टेंट था। गवर्नमेंट स्कीम में संकल्प के बारे में हम लोगों ने जाना, और सोशल इशू में काफी इंपॉर्टेंट ये इशू था जो कि मुझे तो पर्सनली काफी इंपॉर्टेंट लगा, जिसके बारे में आप लोग क्या राय है जरूर बताना। और बाकी तो आप लोगों ने पढ़ाई अच्छे से कर ही ली है, जो आप लोगों ने एक बच्चा कह रहा है कि सर ये जरूर डाला करो, एक बार स्टार्टिंग में भी दिखा दिया करो इसको। <laughs> ठीक है, चलिए जो भी है, अब क्वेश्चन है इनको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए अच्छे से। बात की जा रही है VNIT की फुल फॉर्म और कहां पर ये लोकेटेड है, ये आप लोगों को बताना है। किसके द्वारा पैसा दिया गया है जो ब्लैक स्पॉट आइडेंटिफाई किए गए 14,000 करोड़ रुपए, ताकि इसको सुधार सके हम लोग। मैंडारिन जो डक है यहाँ पर, ये इसके बारे में हम लोगों ने बातें की, तो कहां पर ये देखने को मिली, कौन सी मिनिस्ट्री के बारे में बात की जाती है जब जूट आई केयर प्रोग्राम के बारे में बात करते हैं। रेट की फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है। रामसर साइट इन इंडिया के बारे में बात की जा रही है, वेमनाद लेक यहाँ पर कौन सी है, रामसर साइट यहाँ पर सबसे बड़ी कौन सी है, सेकंड नंबर पर वेमनाद लेक है। National goal of malaria elimination के बारे में बात की जा रही है, कब तक का है हमारी कंट्री का, संकल्प की फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है। और इसी के साथ में कौन हेल्प कर रहा है इसको अचीव करने में, ये क्वेश्चन आप लोगों के सामने, ठीक है। आइए अब बात करते हैं यहाँ पर रिवीजन के बारे में थोड़ा सा। ये आप लोगों को लास्ट लेक्चर का है, इसको आप लोग अच्छे से अटेम्प्ट कीजिए, क्या क्या बात की जा रही है। ये तो आज का था, ये लास्ट लेक्चर का है, ठीक है। इसमें बात की जा रही है इंटरनेशनल जो मदर लैंग्वेज डे है उसकी थीम आप लोगों को बतानी है, ठीक है। तो मदर लैंग्वेज यानी कि जो लोकल भाषा आप लोगों की होती है उसकी थीम बतानी है। इसरो के द्वारा किसके साथ मिलकर यहाँ पर बात की जा रही है जियो स्पेशल पोर्टल के बारे में, इसका नाम क्या है ये भी आप लोगों को बताना है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर बात की थी महाराजा सैलदेव के बारे में, यहाँ महाराजा सैलदेव के बारे में। इसी के साथ में जो यहाँ पर बात की जा रही है पर्टिकुलर एरिया के अंदर में जहाँ के रूलर थे सारावस्ती, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पर यह बताना था, ठीक है। तो इसी के साथ में अगर बात करें यहाँ पर बात की जा रही थी चितौरा झील के बारे में, कहां पर ये लोकेटेड है ये आप लोग को बताना है। इसमें से एक रिवर निकलती थी जहां पर काफी ज्यादा माइग्रेटरी बर्ड पाई जाती है। सेट यानी कि सिक्योरिटी जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है किसके अंदर स्टेब्लिश किया गया, अगर इससे आप लोग खुश नहीं है इसके डिसीजन से तो कहां पर अपील आप लोग कर सकते हैं, ये आप लोग को बताना था। एनआईसी की फुल फॉर्म बतानी थी, सॉरी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ जो नेशनल इंफॉर्मेटिक जो सेंटर है ये इसको आप लोगों को ये बताना था कि एक अभी रिसेंटली जो प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया इसके द्वारा जो व्हाट्सएप की लाइन पर उसका नाम क्या है और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, कौन से आर्टिकल में हम लोगों ने बात की थी गवर्नर के बारे में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, इनके आंसर आप लोग देख लीजिए एक एक कर कर। सबसे पहले बात की जा रही है फोस्टरिंग यानी कि बढ़ावा देना, जो मल्टीलिंगुअलिज्म होता है for inclusion in the education society, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है यह है मैप माई इंडिया, इसके साथ मिलकर भुवन बनाया गया इनके द्वारा ताकि मैप को आइडेंटिफाई किया जा सके। नेक्स्ट हम लोगों ने यहां पर बात की थी तो ये है उत्तर प्रदेश बहराइच के अंदर में, ठीक है। तो यहां पर जो सुलदेव है यहां पर इसके बारे में बात की थी 11th century में, ये सारावस्ती है बेसिकली बहराइच वाले एरिया में। नेक्स्ट बात की थी यहाँ पर ये चितौरा झील के बारे में, तो ये उत्तर प्रदेश के अंदर है यहाँ पर जो बेसिकली एरिया है यहाँ पर ये बहराइच डिस्ट्रिक्ट, जिसमें टीरी नदी यहाँ पर पाई जाती है, तेरी नदी, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट है जो न्यूज में है। तो सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में बात की थी तो SEBI security exchange board of India के अंदर इसको बनाया गया 1992 में। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है सुप्रीम कोर्ट में आप लोग जा सकते हैं अगर इससे सेटिस्फाई नहीं है तो। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर NIC के बारे में बात की थी तो यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, संदेश नाम का ऐप लाया गया है जो कि ऑल्टरनेटिव बोला जा रहा है व्हाट्सएप का, और ministry of electronics information technology के अंडर में आता है। आर्टिकल 153 के बारे में आप लोग याद रखिएगा, ये बोलता है कि हर एक राज्य का एक गवर्नर होना चाहिए, ठीक है। अगर एक राज्य का कम से कम एक तो होना चाहिए, एक राज्य के पास में एक गवर्नर के पास में दो दो राज्य भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज थी। तो ये था आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने अच्छे से इसको एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट लेक्चर होगा the Hindu newspaper का डिस्कशन, उसको भी आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद। और यहां से जाकर PDF download कर लेना टेलीग्राम से, ठीक है। तो तब तक के लिए जय हिंद।